हेलो दोस्तों, welcome to learn India official channel. तो मैं आज बताऊंगा आप सभी के बीच कि साइंस का जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है for excise constable, Jharkhand excise constable के लिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स। तो आप लोग 20-20 क्वेश्चन का सेट देखेंगे, आप लोग इस वीडियो से जुड़े रहें और पूरे वीडियो को देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को मैं स्टार्ट करता हूँ। ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लवणों के कारण होता है? ऑप्शन आपके सामने है, सल्फेट, क्लोराइड, कार्बोनेट, नाइट्रेट। तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी को देना है। ओके दोस्तों, तो चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके सामने option number D, nitrate. Blue baby syndrome जो लवण है नाइट्रेट लवण के कारण होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि फोटोक्रोमिक लेंस में निम्न परिसर में सबसे अधिक उपयोग किस सबसे अधिक उपयोग किस प्रकार किया जाता है? ओके दोस्तों, तो ये आपके सामने चार ऑप्शन है, potassium dichromate, silver chloride, potassium ferrate और फेरिक क्लोराइड। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगी, silver chloride, option B. Next question दिया गया है, निम्न में से अधिक द्रव्यमान किसका है? चार ऑप्शन दिया गया है, अधिक द्रव्यमान किसका है? तो फर्स्ट दिया गया है इलेक्ट्रॉन, सेकंड प्रोटॉन और थर्ड दिया है न्यूट्रॉन और ऑप्शन डी दिया गया है हाइड्रोजन न्यूक्लियस। तो सबसे अधिक द्रव्यमान इसमें से किसका है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, neutron. Neutron का जो द्रव्यमान होती है सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है फोर नंबर में कि लोहे में जंग लगना क्या है? कौन सी परिवर्तन है जो लोहे में जंग लगना? ऑप्शन नंबर ये है कि भौतिक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है विद्युत रसायन परिवर्तन, ऑप्शन नंबर सी विद्युत परिवर्तन, इनमें से कोई नहीं। ओके दोस्तों, तो लोहे में जंग लगना हम लोग पहले से ही पढ़ रहे हैं दोस्तों कि रासायनिक परिवर्तन होती है, जबकि ऑप्शन नहीं है, इसीलिए ऑप्शन डी यहाँ करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया फाइव नंबर में कि न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या क्या होती है? तो ऑप्शन ए दिया गया है सदा उसके परमाणु क्रमांक से कम होती है, सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होती है, सदा उसके परमाणु क्रमांक के बराबर होती है, और डी कहता है कि कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी उसके परमाणु क्रमांक से बराबर होती है। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर सोच सकते हैं। ओके दोस्तों, क्योंकि ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इस तरह से पूछा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी उसके बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया सिक्स नंबर कि सोने पर बिजली से मुलम्मा करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला विद्युत लेपन होता है। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर यहाँ दिया है फर्स्ट ये स्वर्ण क्लोराइड, ऑप्शन बी दिया गया है स्वर्ण नाइट्रेट, और दोस्तों थोड़ा अलग पन्ना में मिलेगा, तो आप लोग पूरे वीडियो को जुड़े रहें, वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें नए आए हैं तो, और सपोर्ट करें मुझे दोस्तों। चलिए आगे यहाँ दिया गया है नीचे ऑप्शन नंबर सी, ये फर्स्ट सिल्वर स्वर्ण क्लोराइड, स्वर्ण नाइट्रेट, और ऑप्शन सी कहता है कि स्वर्ण सल्फेट, ऑप्शन डी पोटेशियम औरिसाइनाइड। ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके सामने option number D potassium auricyanide. Next question दिया गया है सेवन नंबर में कि जंगरोधी इस्पात का निर्माण इस्पात का मिश्रावन किससे होता है? जंगरोधी जो इस्पात बनाया जाता है उसमें किस किस चीज़ का मिलावट होती है? ऑप्शन नंबर ए ताम्र और निकेल, ऑप्शन नंबर बी ताम्र और chromium, option number C chromium और nickel, option number D manganese और ताम्र। ओके दोस्तों, तो आप लोग आंसर को सोच सकते हैं इसमें इनमें से कौन करेक्ट हो सकती है। और ज़रूर लाइक करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगी, क्रोमियम और निकेल जो मिलाया जाता है इससे क्या होता है, जंगरोधी इस्पात बनाया जाता है। एट नंबर क्वेश्चन कहता है कि तीव्र सीसा विषाक्तन को डॉट डॉट भी कहते हैं। ये तीव्र सीसा विषाक्तन है, इसका दूसरा नाम क्या है? Option number A itai itai, option number B plumbism, option number C neuralium, option number D bynisiosis. तो इसका correct answer option number B plumbism हो जाएगा। चलिए नाइन नंबर में कहता है सीसा एक है, क्या है? शुद्ध ठोस पदार्थ, अतिशीतित द्रव्य पदार्थ, option number C gel, option number D बहुलक। तो दोस्तों सीसा एक क्या है? ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट हो जाएगी, अतिशीतित द्रव्य पदार्थ।
ओके दोस्तों, चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है दस नंबर में कि आयरन को जंग लगने से रोकने के लिए कौन सी प्रक्रिया लाभकारी नहीं है। चार ऑप्शन दिया गया है। आयरन जो होता है उसे जंग लगने के लिए कौन सी प्रक्रिया लाभकारी नहीं है। फर्स्ट अनिलन, बी ग्रीस लगाना, ऑप्शन सी गढ़ जस्ता चढ़ाना, ऑप्शन डी पेंट करना। तो दोस्तों ये नीचे तीनों सभी हम जानते हैं, ये सबसे जंग से बचाया जा सकता है, पर अनिलन ये मुझे समझ नहीं आती है और मैं भी आप लोग को अगर पता होगा तो आप लोग कमेंट के माध्यम से बताएंगे। ऑप्शन नंबर यहाँ ये करेक्ट हो जाएगी, अनिलन। ओके दोस्तों, क्योंकि ये तीनों में से डिफरेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया इलेवन नंबर में, स्टेनलेस स्टील में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं होता है। स्टेनलेस स्टील जो होता है उसमें कौन सा तत्व नहीं होता है? आयरन, टंगस्टन, क्रोमियम और निकेल। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ बी। ये जो टंगस्टन होती है ये स्टेनलेस स्टील में नहीं पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बारह नंबर में, सीमेंट सामान्यतः किसका मिश्रण होता है? यानी सीमेंट में किस किस चीज़ का मिलावट होती है? Option number A calcium silicate और calcium aluminate, option number B calcium silicate और कैल्शियम फेरेट। ओके दोस्तों, और नेक्स्ट सी दिया गया है कि कैल्शियम एल्यूमिनेट और calcium ferrate, option number D चूना पत्थर और सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट। सीमेंट में सामान्यतः यही दो मिलाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम है। क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए पारद, बी चांदी, सी स्वर्ण और डी तांबा। ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ ए करेक्ट हो जाएगी, पारद। क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या है? पारद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन सा सशक्त स्कंदक है? चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा सशक्त जो है स्कंदक है? ओके दोस्तों, ये स्कंदक मुझे समझ में नहीं आती, आप लोग अगर पता होगा तो आप लोग आंसर देने की कोशिश करेंगे कमेंट के माध्यम से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा aluminium chloride, option number C. ये जो है सशक्त स्कंदक हैं, यानी स्ट्रॉन्ग, कोई हिंदी इसको तो इंग्लिश तो पता नहीं है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? धातु जो कौन सी है वह मुक्त अवस्था में पाई जाती है, यानी फ्री अवस्था में पाई जाती है। इससे या बोले तो इसमें कोई जंग उंग नहीं लग सकता है, ये बिल्कुल शुद्ध के रूप में होती है, इसका कोई निष्कर्षण नहीं होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तांबा। ओके दोस्तों, तांबा जो होती है बिल्कुल मुक्त अवस्था में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। सिक्सटीन कहता है कि हीरे का एक कैरेट किसके बराबर होता है? ऑप्शन नंबर ए सौ gram M G, option number B एक सौ पचास gram M G, option number C दो सौ gram M G, option number D दो सौ पचास ग्राम एम जी। तो दोस्तों हीरे का एक कैरेट जो होता है ये दो सौ ग्राम एम जी के बराबर होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ करेक्ट हो जाएगी। ओके दोस्तों, याद रखना है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। यह कहता है सत्रह नंबर में पायस एक कोलाइड होता है। पायस एक कोलाइड होता है तो किस किस चीज़ का कोलाइड होता है? ऑप्शन नंबर ए द्रव में गैस का, ऑप्शन नंबर बी द्रव में द्रव का, ऑप्शन नंबर सी गैस में द्रव का, ऑप्शन नंबर डी ठोस में गैस का। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर option number B हो जाएगी, द्रव में द्रव्य का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है अठारह नंबर का कि समुद्री जल को किस प्रक्रिया से शुद्ध किया जा सकता है? समुद्री जो जल होती है किस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए आसवन विधि, ऑप्शन नंबर बी वाष्पन विधि, ऑप्शन नंबर सी फिल्टरन, ऑप्शन नंबर डी परभाजी आसवन। तो दोस्तों समुद्री जल जो है उसको हम आसवन विधि के द्वारा इसे शुद्ध कर सकते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगी। उन्नीस नंबर में दिया है समुद्र के पानी से कौन सी धातु निकाली जाती है? चार ऑप्शन आपके सामने, potassium, B magnesium, C aluminium, D beryllium. तो इसमें से कौन सी धातु जो है निकाली जाती है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैग्नीशियम। समुद्र के पानी से कौन सी धातु निकालती है? मैग्नीशियम निकाली जाती है। और दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें तो पचास क्वेश्चन है पर मैं बीस क्वेश्चन का ही पीडीएफ बना, सेट बनाऊंगा। ये शराब पीकर वाहन चालक के श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल, पोटेशियम परमैंगनेट सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन सी फिल्टर पेपर पर हल्दी, option number D silver nitrate की परत चढ़ी सिलिका जेल। ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ एक करेक्ट हो जाएगी। जो पोटेशियम जो डाइक्रोमेट होती है ना, सल्फ्यूरिक अम्ल यही डाला जाता है, ठीक। शराब वगैरह पीते हैं तो इसी से चेक किया जाता है जो मशीन में डाला जाता है। तो दोस्तों यहाँ 20 क्वेश्चन का आपका सेट कंप्लीट होता है। आप लोग पूरे वीडियो से जुड़े रहें, पार्ट टू भी इसका आएगा। ओके दोस्तों, बहुत अच्छे तरीक़ा से इसमें देखिए करीबन करीबन 50 क्वेश्चन में एक पीडीएफ में लिया हूँ, तो आप लोग इसको पूरा ज़रूर देख लेंगे। सेकेंड पार्ट भी इसका बहुत जल्द डाल दूंगा मैं। ओके दोस्तों, पूरे वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी नए आए हैं इस चैनल से वो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। दोस्तों आप लोगों की ज़रूरत है। Thank you.